Hello friends and welcome to LEARNEASY. दोस्तों, संपूर्ण संविधान की श्रृंखला को जिसको हम ONE LINER में कंप्लीट कर रहे हैं, टोटल जो हमारा पॉलिटी का चैप्टर है, जितने भी इससे क्वेश्चंस बनते हैं उनमें आज का जो हमारा पार्ट है ये छठा पार्ट है। इसके पहले हमने पांच भाग आपको प्रोवाइड किए हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट थे। तो आइए शुरू करते हैं पार्ट सिक्स को और बात करते हैं ONE LINER में सबसे पहले सवाल की। पहला सवाल हमारा, भारतीय संविधान किस प्रकार का है? इसमें जो ऑप्शंस आते हैं वो आते हैं कठोर, सौम्य या मिश्रित या इन दोनों प्रकार का नहीं। तो भारतीय संविधान कठोर और नम्य का मिश्रण है। किस प्रकार से कि अगर हम बात करते हैं कि कठोर संविधान क्या होता है, वो संविधान होते हैं जिनमें जो बदलाव होते हैं वो आसानी से नहीं किए जा सकते हैं, बहुत ही मुश्किलों से होते हैं। और जो नम्य जो संविधान होते हैं उनमें क्या होता है कि जो बदलाव है वो बहुत ही आसानी से हो जाते हैं। तो भारतीय संविधान ना तो अत्यधिक कठोर है और ना ही अत्यधिक साम्य या नम्य। तो इस प्रकार जो भारतीय संविधान है वह किस प्रकार का है? कठोर और नम्य का मिश्रण है। दूसरा क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान को, जो भारतीय संविधान में भारत को क्या कहा गया है? भारतीय संविधान में जो भारत है या जो राष्ट्र है, भारत देश है, भारत को क्या कहा गया या तो किसे संबोधित किया गया है? तो ये कहा गया है राज्यों का यूनियन। भारत को राज्यों का यूनियन कहा गया है। तीसरा क्वेश्चन देखेंगे, विश्व का सबसे व्यापक संविधान किस देश का है? तो बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है और बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो विश्व का सबसे व्यापक जो लिखित संविधान है वह किसका है? हमारे देश भारत का। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का कौन सा भाग आयरलैंड से लिया गया है? जैसे कि हमने चर्चा की थी पिछले वीडियोस में कुछ टॉपिक्स पे कि जो भारतीय संविधान है वो विभिन्न देशों के संविधान के निचोड़ से बनकर तैयार हुआ है, जिसके लिए हमको दो वर्ष ग्यारह माह और अट्ठारह दिन का समय लग गया। तो भारतीय संविधान में अलग अलग जो टॉपिक्स है वो अलग अलग जगह से लिए गए हैं। तो आयरलैंड से क्या लिया गया है? तो आयरलैंड से जो लिया गया है वह लिया गया है नीति निदेशक तत्वों को। क्या लिया गया है? नीति निदेशक तत्व। नेक्स्ट है, भारत की संघीय व्यवस्था किस देश की संघीय व्यवस्था से अधिक समानता रखती है? तो जो भारत की संघीय व्यवस्था है वह कनाडा, कनाडा की संघीय व्यवस्था से अत्यधिक समानता रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समवर्ती सूची किस देश से ली गई है? जिस प्रकार अभी हमने चर्चा की अन्य चीजों की, तो उसी प्रकार से जो समवर्ती सूची है संविधान में वह किस देश से ली गई है? तो यह ली गई है ऑस्ट्रेलिया से। कहां से ली गई है? ऑस्ट्रेलिया से।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का सिद्धांत कहां से लिया गया है? देखिए, मौलिक कर्तव्य अलग है और मौलिक सिद्धांत अलग है। तो भारतीय संविधान में जो मौलिक कर्तव्य है उनका सिद्धांत कहां से लिया गया है? तो मौलिक कर्तव्य जो है वो लिए गए हैं रूस से। और मूल अधिकार जो है, जो मौलिक अधिकार है वो कहां से लिए गए हैं? मौलिक अधिकार लिया गया है अमेरिका से। तो इन चीजों में बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है कि भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य जो है, जो कि हमको करने चाहिए, कर्तव्य जो हमारे हैं मौलिक कर्तव्य वो कहां से लिए गए हैं? रूस से। और जो मौलिक अधिकार हमको प्राप्त है संविधान से वह कहां से लिए गए हैं? अमेरिका से। कानून के समान संरक्षण, ये जो शब्द है ये कहां से लिया गया है? संविधान में कानून के समान संरक्षण का जो शब्द है प्रयोग किया गया है ये कहां से लिया गया है? तो ये लिया गया है अमेरिका से। कहां से लिया गया है? अमेरिका से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, धर्मनिरपेक्षता का अर्थ क्या होता है? सेकुलर क्या है? तो धर्मनिरपेक्षता जो है किसी भी धर्म को संरक्षण प्रदान ना करना ही धर्मनिरपेक्षता है। किसी भी राष्ट्र को हम धर्मनिरपेक्ष राष्ट्र इस बेसिस पे कहते हैं कि वह राष्ट्र किसी भी विशेष धर्म को संरक्षण प्रदान नहीं करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का स्वरूप किस प्रकार का है? तो भारतीय संविधान का स्वरूप संरचना में संघात्मक और भावना में एकात्मक है। संरचना की अगर बात करते हैं तो संगान जो संगठनात्मक है और भावना में एकात्मक। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के संदर्भ में वकीलों के लिए किस शब्द का प्रयोग किया जाता है? मतलब भारतीय संविधान चूंकि बहुत ही विस्तृत है, सबसे विस्तृत लिखित संविधान है विश्व का, तो इसी के कारण जो वकील हैं उनके लिए जो शब्द प्रयोग किया जाता है वो वकीलों का स्वर्ग भारत को कहा जाता है, क्योंकि यहाँ पर जो करियर ग्रोथ है या फ्यूचर के लिए जो वकीलों के लिए चांसेस है वो बहुत ही ज्यादा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान पर सबसे अधिक प्रभाव किसका पड़ा? जो भारतीय संविधान बना उस पर सर्वाधिक जो प्रभाव रहा वो किसका रहा? तो वह रहा भारत सरकार अधिनियम जो 1935 का था उसका, क्योंकि बहुत सारे अधिनियम उसके सेम सेम इसमें लिए गए थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में किस प्रकार की शासन व्यवस्था अपनाई गई है? तो भारत में जो शासन व्यवस्था है वह ब्रिटिश संसदात्मक प्रणाली को अपनाया गया है। भारतीय राजनीति में सबसे उच्च स्थान किसको प्रदान किया गया है? भारतीय राजनीति जो है उसमें सबसे ऊपर जो सर्वश्रेष्ठ स्थान है वो किसका है? वह भारतीय संविधान का है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान का अभिभावक कौन है? बहुत ही जो क्वेश्चन है अच्छा है। तो भारतीय संविधान का जो अभिभावक है वह कौन है? सर्वोच्च न्यायालय।
भारत में वयस्क मताधिकार की सीमा क्या है? तो भारत में कोई भी व्यक्ति कब अपने मताधिकार का प्रयोग कर सकता है? जब वह 21 वर्ष की आयु को प्राप्त कर लेता है। तो भारत में वयस्क मताधिकार की सीमा अठारह वर्ष है। तो सॉरी मैं 21 बोल गया यहाँ पर। तो जो वयस्क मताधिकार है वह क्या है? अठारह वर्ष। इक्कीस वर्ष और अठारह वर्ष जो सीमाएं हैं वो सीमाएं हैं कानूनी तौर पर जो पुरुष है वो 21 वर्ष और महिला के 18 वर्ष पर जो शादी का है उसके लिए प्रयोग किया जाता है। और भारत में जो वयस्क मताधिकार है वह अठारह वर्ष है और उसके एवं जितने भी वयस्क कैंडिडेट है वो मताधिकार का प्रयोग कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संघीय व्यवस्था की मुख्यता क्या है? जो भारतीय संघीय व्यवस्था है उसकी मुख्य विशेषता की अगर बात करते हैं तो संविधान की जो सर्वोच्चता है, जैसे कि अभी बात की कि भारतीय राजनीति में जो सर्वश्रेष्ठ स्थान है वो किसका है, वह संविधान का है। तो संघीय व्यवस्था में संविधान की सर्वोच्चता ही भारतीय संघीय व्यवस्था की सबसे मुख्य विशेषता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में कितनी सूची है? तो कुल तीन। कितनी है? कुल तीन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में वैध प्रभुसत्ता किसमें निहित है? तो भारत में वैध प्रभुसत्ता भारतीय संविधान में निहित है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारे बनेंगे वो बनेंगे पार्ट सेवन में। संपूर्ण भारतीय संविधान के ONE LINER का जो पार्ट सेवन होगा आपको प्रोवाइड किया जाएगा, जिसमें हम इसके आगे के संविधान के महत्वपूर्ण सवालों पे चर्चा करेंगे। सो दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आया तो इसको जरूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करके आपको बताना है कि आपको वीडियो कैसा लगा। अगर आप कुछ बदलाव चाहते हैं वीडियो में तो मैं जरूर बताएं। रेगुलर अपडेट्स पाने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को निश्चित तौर पर आप प्रेस करके ही रखें। Thanks for watching, thank you.